शश्रिकाल मैं हूँ जश्पीत आपका होस्ट एंद दोस्ट क्यों खेड़ दिया काटफुल लाते चलो खड़ा दिनने है फेस्टिव सीजन चल रहा है और एस प्रॉमिस्ट मैंने आपको देनी है इंटरस्टिंग इजी रेसिपीज आज मैं लेकिया हूँ आपके लिए एक स्वीट जो की सिर्फ तीन इंग्रीडिंट के साथ बनती है हाँ जी साही सुना सिर्फ तीन इंग्रीडिंट के साथ स्वीट उसमें से एक सबका फेवरिट है ताट इस ओरियो शुरू करते हैं आफ्टर दी इंटरो तो जी स्वीट बनानी है ओरियो के साथ और ओरियो को मैंने डिवाइड कर लिया टू फांस में जो उस्का कोकी है उसको फाइन पॉडर में ग्राइन कर लिया है और उसके अंदर की बटर क्रीम मैंने निकाल लिया है और बाकhी दो INGRIENT है क्रीम और वाइट चॉकले टूङट नोमल कोकिंग क्रीम उसको ले लेते हैं पैन में पैन के नीचे लगा देते हैं आग और बिलकुल स्लो कर देते हैं क्रीम इंटो दी पैन क्रीम पैन में डालने के बाद ये बटर क्रीम इंटो दी पैन विद क्रीम अगर बटर क्रीम पे थोड़े बहुत ओरियो कुकी का क्रमबल लगा हुआ है कोई दिक्कत नहीं है लगे रहें दो फ्लेवर ही आ रहा है मैंने जो क्रीम लई है नॉर्मल कुकिंग क्रीम वो है 50 ग्राम्स वाइच चॉकलेट लई है 150 ग्राम्स एंड वन पाकेट ऑफ ओयो दाट्स इनफ बटर क्रीम हमारी क्रीम में मेल्ट हो गई है तो जब तक ये कुक हो रही है जब तक इसके अंदर टंप्रेचर गेन होता है तब तक हम अपनी चॉकलेट चॉप कर लेता है चॉप करने के लिए नाइफ और चॉकलेट तो जी हमारी चॉकलेट भी चॉक हो गई है क्रीम को भी बॉइल आ गया है तो हमारी चॉकलेट इन्टू दी पैन अब इस टाइम पर आपको लगेगा कि हमारी जो क्रीम है वो चॉकलेट के साफ से बहुत कम है अब धीरे-धीरे आपको पता चल जाएगा कि यह सब एक्वल है आपको बहुत ही थिक टाइप गिनाश बनाना है, अक्चुली टूफल बनाना है, और यह देखते ही देखते, टूफल में कनवर्ट हो जाएगा, अगर आपको लगए चॉकलेट नीचे लग रही है, तो पैन को यह से हटा लेना, तो यह देखिए, यह हमारा गिनाश रेड़ी है, इसके अंदर हम डालेंगे हलकसा ओयल, हलकसा, ओयल से इसके उपर एक गलेज सी आज़ेगी, बहुत ही प्यारी सी शाइन सी आज़ेगी, अब जैसे कि आप देख सकते हैं, सब चीज़े रेड़ी हैं, गैस कर दिया बंथ, इसी बाउल में हम अपना गनाश निकाल लेंगे, अब यह हमारा चॉकलेट रूफल, वाइट चॉकलेट रूफल विद ओरियो बटर क्रीम रेड़ी है, यह जाएगा इन्टू दी डिफ्रीजर, सेट होने के लिए, फॉर एक लीस्ट हाफ एन आर, उसके बाद निकालेंगे, बाल्स बनाएंगे, और प्रेजेंट करेंगे, तो इसको आदा घंटा हो गया है, मैंने दस मेट एक्स्रा ही छोड़ दिया है, इसको सेट कर लिया है, अब इसके बाल्स बनाएंगे, हाथ पे थोड़ा सा ओयल लगा लिए, बाल्स बनाने के बाद यह जाएंगे ओरियो क्रेंबल में, और यह into the plating bowl, अगर आपको लगे, आपका यह जो क्रूफल का मिक्स्चर है, थोड़ा धीला हो रहा है, थोड़ा थंडा कम है, तो दबाए डाल देना, क्योंकि हाथ की गर्मी से, फिर यह मिल्ट होने लग जाएगा, विंगारियम लिवियोसा, जास्ट लुक अद दिस ब्यूडी, है ना अमेजिंग, अब यार आपको क्या करना है, आपको लाने बस तीन इंग्रेंट, क्रीम, ओरियो, आण वाइच चॉक्टेट, बनाईए, गेस्ट आ रहे हैं, शॉर्ट नोटिस पे, उनके सामने प्रेज कर लेना, ताकि ये शेप होल्ड कर ले, इजिएस रेसिपी, इजिएट स्वीट, अब इसके अलावा और क्या चाहिए, अब चाहिए, आपका लाइक, कॉमेंट, और सब्सक्राइब, और हमारे जो सोशल मीडिया हैं, उनका लिंक, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा ह प्लीज फोर मोर अपडेट, थैंक य।, हप्पी कोकें!